नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं पालक मेथी कॉर्न बनाएंगे। दोस्तों पालक मेथी और कॉर्न हमारे शरीर के लिए ना बहुत ही सेहतमंद है दोस्तों, इसलिए आज मैं ना पालक मेथी कॉर्न का मसाला बनाने वाला हूं जो कि एकदम बहुत ही टेस्टी लगेगा दोस्तों। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर पालक ले लिया हूँ, उसको दो बार अच्छे पानी से वॉश कर लिया हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पर कढ़ाई में पानी बॉईल करने के लिए रख दिया था और फिर उसके बाद हम इस पानी में पालक बॉईल करेंगे। तो पालक को मैं अच्छे से ऐड कर दिया हूँ। इसके बाद हम यहाँ पर दो प्याज और एक टमाटर को ऐड करेंगे और उसके बाद हम इसको ढक करके पकाना है इन तीनों चीज़ों को। तो पाँच मिनट के लिए हम यहाँ पर ढक देंगे और जब ये अच्छी तरह से पक जाए तब हम कैप को निकाल करके देखेंगे कि हमारे यहाँ पर टमाटर और प्याज और जो पालक हम यहाँ पर पकाने के लिए रखे थे वो अच्छे से पक गई है। तो अब हमें इसे छन्नी में निकाल लेना है बाहर। तो इसको ठंडा होने के बाद हम इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे दोस्तों। तो अब हम चलेंगे पालक मेथी कॉर्न मसाला बनाने की तरफ। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल ऐड किया हूँ। इसके बाद हम यहाँ पर एक छोटी प्याज को बारीक चॉप करके ऐड किया हूँ दोस्तों। इसके बाद मैं यहाँ पर आधा चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट लिया हूँ और अब हम यहाँ पर प्याज और लहसुन अदरक का पेस्ट को अच्छे से पका लेंगे दोस्तों। तो दो मिनट के बाद हमारा यहाँ पर लहसुन और अदरक का पेस्ट जो है ना वो अच्छे से पक गया है और अब बारी है यहाँ पर कॉर्न ऐड की। तो ये फ्रोज़न कॉर्न है दोस्तों। तो मैं यहाँ पर एक कटोरी यहाँ पर फ्रोज़न कॉर्न लिया हूँ और अब हम यहाँ पर कॉर्न को भी अच्छे से भूंजेंगे। तो बहुत अच्छे से दोस्तों हमें भूनना है ताकि ये स्वादिष्ट हमारा पालक मेथी कॉर्न बने। इसके बाद मैं यहाँ पर आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर दूंगा। इसके बाद मैं यहाँ पर एक चौथाई लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दूंगा और अब हमें इसको भी अच्छे से पका लेना है, मतलब हल्दी और लाल मिर्च को। तो बहुत ही बढ़िया दोस्तों खुशबू आ रही है। इसके बाद हम यहाँ पर लेंगे मेथी। तो यहाँ पर मेथी को मैं यहाँ पर एकदम बारीक चॉप करके लिया हूँ दोस्तों। तो मेथी को हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। तो मेथी को ऐड करने के बाद अच्छे से हमें यहाँ पर मेथी को भी मिक्स करना है। तो सभी चीज़ों के साथ मेथी अच्छे से मिक्स हो गई है दोस्तों और अब हमें इसे ढक करके पकाना है तीन मिनट के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर हम तीन मिनट के ढक देंगे ना तो बहुत ही बढ़िया हमारी मेथी पक के रेडी हो जाएगी। तो तीन मिनट होने के बाद अब हम यहाँ पर चेक करेंगे कि हमारी मेथी अच्छे से दोस्तों पक गई है। एक बार फिर से इसको मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से। उसके बाद हम यहाँ पर पालक और प्याज और टमाटर को एकदम फाइन पेस्ट तैयार किए थे ना, उसको ऐड कर देंगे।
तो यहाँ पर हमारा ऐड हो गया है और थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, मतलब ग्राइंडिंग जार में, ताकि जो ग्राइंडिंग जार में पालक लगा है ना वो अच्छे से निकल जाए। इसके बाद हम स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे दोस्तों। और नमक ऐड करने के बाद सभी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे। बहुत ही अच्छे से दोस्तों मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद अब हम यहाँ पर ढक करके पकाना है दोस्तों। तो ढक देंगे ना दोस्तों तीन मिनट के लिए, तो बहुत अच्छे से हमारे यहाँ पर मेथी, पालक और कॉर्न अच्छे से पक के रेडी हो जाएगा। तो तीन मिनट के बाद हमारा यहाँ पर पालक और मेथी एकदम से रेडी हो गई है दोस्तों। और अब हम यहाँ पर पालक मेथी कॉर्न को थोड़ा सा क्रीमी बनाने के लिए हम यहाँ पर क्रीम ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर दूध की मलाई को फेंट करके यहाँ पर दो चम्मच ऐड किया हूँ दोस्तों। तो मलाई ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स करना है दोस्तों। तो मिक्स करने के बाद देखिए दोस्तों कितना बढ़िया यहाँ पर हमारा कलर दिख रहा है पालक मेथी कॉर्न मसाले का। बहुत ही बढ़िया दोस्तों लग रही है दोस्तों हमारे ये पालक मेथी कॉर्न मसाला। तो ये तैयार हो गया है दोस्तों, इसको हम रख लेंगे साइड में। और अब हम यहाँ पर एकदम तड़का तैयार करेंगे ताकि पालक मेथी कॉर्न मसाला और टेस्टी लगे। तो मैंने यहाँ पर फ्राई पैन लिया हूँ, ऑयल ऐड करेंगे और यहाँ पर चॉप करके ऐड करूँगा लहसुन। इसके बाद हम यहाँ पर एक चुटकी भर लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और इसको गरम कर लेंगे दोस्तों। और उसके बाद मैं यहाँ पर पालक मेथी कॉर्न यहाँ पर लिया हूँ और ये हमारा तैयार हो गया है फ्राई पेन, और ऐड कर देंगे। बहुत ही बढ़िया दोस्तों खुशबू आ रही है दोस्तों पालक मेथी कॉर्न मसाला की। ज़रूर आप इस तरीके से ट्राई कीजिएगा। आप इसे रोटी चावल के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगेगा दोस्तों। अगर ये वीडियो पसंद आता है ना तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप नए आए हैं मेरे चैनल में तो भी आप लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे वीडियो लाता रहता हूँ।